जैहिन आज की प्रेस ब्रीफिंग दो तीन उद्धो पर है जिसमें की सबसे इंपॉर्टेंट एक मुबारक का है मैं उधंपूर वासियों को मुबारक देना चाहती हूँ कि हमारा डिस्टिक हॉस्पिटल उधंपूर टेली मेडिसन की सुविधा के साथ आप लोगों के सामन में आ गया रिजिस्टर हो चुका है ट्रेनिंग्स हो चुकी है इंफ्रस्ट्रक्चर लग चुका है और सबसे इंपॉर्टेंट बात आज की तारीख में हम लोग रियल टाइम पेशेंट के साथ हमारी कंसल्टेशन जो है वो शुरू हो चुकी है टेली मेडिसन डिस्टिक ह लेवल में भी टेली मेडिसन की सुविधा जो है वो उसकी ट्रेनिंग्स चल रही है और इसकी जितने भी लोग इस सुविधा इस फिसलिटी का फायदा लेना चाहते हैं उन सारों को जादा से जादा इसका फायदा मिले इसके लिए बुंजा ऐसे पॉइंट्स तयार किये जा रहे हैं ट्रेनिंग्स अट लोगर लेवल हाव स्टर्टेड और कुछी दिनों में आप देखेंगे कि टेली मेडिसन की सुविधा उधंपुर में बहुत अच्छे से ग्राउंड लेवल पे काम करना शुरू कर देगी इसी सुविधा के साथ सोशल मीडिया में हमें एक प्रासिमम दवाईयां ग्राउंड लेवल पे गाउं में उपलब्द कराई जाएं मेरी पूरी कोशिश है कि अगले 20-25 दिनों में मैं जेनरिक दवाईयां आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगी जिससे कि गरीब आदमी भी अच्छे से अच्छी दवाई का फा दॉक्तर के साथ करना चाहरे हैं एक दिन पहले आपको स्लॉट अप्रूफ करवाना है स्लॉट अप्रूफ यानि की आप डॉक्तर से अपॉइन्मेंट ले लेंगे आपका किराय का जितना भी खर्चा है वो खतम हो जाता है दूसरा बहुत अच्छे डॉक्तर सीनियर नामी गरामी डॉक्तर्स आपकी बात सुनने वाले हैं तो उससे डॉक्तर्स की जो कंसल्टेशन फीस है वो खर्चा भी आपको नहीं उठाना पड़ेगा थर्ड and very important is कि अब ऐसी कई लोग जो की कोविड की महमारी के चलते उधंपुर तक नहीं पहुँच पाए वहां भी आपकी मेडिसन की सुविधा जो है वो हम पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं यह हो गई पहली बात दूसरी चीज मैं एक ऐसा मुद्दा आपके साथ टच करना चाह रही हूँ जो की आज की तारीख में बहुत सारे लोगों को इसको फेस करना पड़ रहा है वो है mental health issues Covid के चलते पिछले एक तेट साल से हम इस में हमारी से जूज रहे हैं इसके चलते बहुत सारे लोगों को बहुत सारा नुकसान उठाना पड़रा है आर्थिक नुकसान बहुत सारे लोगों के प्रियजनों का नुकसान और इससे भी जादा एक monotony दिमाग में घर कर गई है frustration और बहुत सारा जो आगे आने की आगे future की जो uncertainty है वो हमारे दिमाग में जो है वो घर कर रही है हमारे डिस्ट्रिक उधंपुर में हमने एक initiative शुरू किया है जिसके तहट हम mental health issues हमारे अपने हमारे local उधंपुर के government doctors उसको deal करेंगे पिछले दो हफ्तों से हमारा ये sessions facebook पे twitter पे आपको एक link के प्रती मिल रहा है जिसमें की हमारी doctors ने बहुत अच्छे अच्छे topics उठाए हैं कि covid के दौरान अपने मांसिक स्थिती जो है उसको कैसे healthy रखा जाए एक step आगे जाते हुए अब हम ये करने वाले हैं कि इन doctors का facebook live session आपके साथ शुरू करेंगे ताकि वो लोग जो मांसिक परिशानी से जूज रहे हैं जिनको किसी को बात करने के लिए नहीं मिल रहा इसके इलावा हमने आयूश department की मदद से योगा सेशन पिछले 16-17 दिनों से हमारे डिस्ट्रिक में चल रहा है ये वो योगा आसन सुभे साड़े साथ बजे से साड़े आठ बजे तक हमारे अपने सरकारी मुलाजिम जो हैं आपको सिखाते हैं जिसमें की breathing exercises से लेके पूरा अपना जो योगा जितने भी आसन हैं वो उसमें involve किये जा रहे हैं ये सारी चीजों की ज़रूरत क्यों पड़ी क्योंकि कोविड ने हमें सिरफ हेल्थ से हमारी फिजिकल हेल्थ से नुकसान नहीं पहुंचाया हमारी सोचने का हमारा thought process भी उससे impacted है so this is an initiative both initiatives are going on very fine बहुत लोग जो हैं हमें follow कर रहे हैं मेरी request है कि इसको जादा से जादा popular किया जाए ये तीनों मुद्दे जो मैंने अभी आपके साथ कहें ये बहुत sensitive nature के मुद्दे हैं मेरी request सभी से है कि कोशिश करिए कोविड की positivity को कम से कम रखा जाए आज की date में भी हमारी positivity 3.8 है इसका मतलब आज भी 30 से 40 cases per day आ रहे हैं so मेरी request सबसे है कि अगर आपके घर में एक कमरा है आपके घर में एक ही toilet है जो positive और negative दोनों इस्तिमाल कर रहे हैं so मेरी request सबसे है specially rural area से कि कोशिश करिए कि हमारे COVID care पंचायत isolation centers में भरती हो जाए वहाँ पर खाना और इलाज मुफ्त है अपने प्रियजनों के इलाज के लिए अपने प्रियजनों की safety के लिए बहुत जरूरी है कि आप अलग हो जाए isolate हो जाए Thank you, Jai Hil